बाहर गर्मी बहुत है और कमज़ोरी भी आप सबको आ गई है ना। इसमें मैंने गुड़ डाला है, ना शक्कर, ना कोई एसेंस, ना कोई कलर। पूरा विटामिन से भरा हुआ ये ड्रिंक जब आप पियोगे रोज़े में आपको एनर्जी मिलेगी, थकान दूर होगी, कमज़ोरी दूर होगी एंड पाचन शक्ति भी अच्छी होगी। तो फिर वेट किस बात का, पूरा वीडियो देखो एंड कमेंट में ज़रूर बताना energy drink आपको पसंद आई कि नहीं आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो, मेरा नाम है Aasefun। ये मैंने पतीले में थोड़ा पुदीना लिया है, फ्रेश पुदीना लिया है और दो ग्लास मैंने पानी लिया है। आपको दिखा देती हूँ, ये ग्लास के हिसाब से मैंने दो ग्लास पानी लिया है। अभी मुझे शक्कर यूज़ नहीं करना, गुड़ यूज़ नहीं करना, तो आप क्या करने वाले, खड़ी शक्कर जिसको हम मिश्री बोलते हैं, धागे वाली शक्कर बोलते हैं, रॉक शुगर बोलते हैं, वो because chemical free रहती है और बॉडी के लिए अच्छी रहती है। Because गर्मी भी बहुत है, जिससे आपका पेट एकदम शांत होगा, ठंडा होगा, कूलिंग इफेक्ट आएगी एंड पुदीने की वजह से इसमें फ्रेशनेस भी आएगी, आपकी पाचन शक्ति भी बहुत अच्छी होगी। तो तकरीबन इसको पाँच मिनट अच्छे से उबालने का है। इससे क्या होगा, जो खड़ी शक्कर है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और पुदीना भी अच्छा अपना कलर भी छोड़ देगा और उसके जो जो पुदीने के बेनिफिट है वो पानी में आ जाएंगे। अभी आपको ये पुदीना फेंकने का हो तो फेंक भी सकते हो और इसकी आप चटनी भी बना सकते हो, जो हम नॉर्मली चटनी बनाते हैं। तो मैं चटनी के लिए इसको यूज़ करती हूँ, मैं बेचारे को फेंकती नहीं हूँ क्योंकि उसको बुरा लगेगा ना कि Aasefun ने मुझे ऐसे ही फेंक दिया, तो मैं फेंकने वाली नहीं हूँ। और अच्छे से पानी को आप छान लेना। आप देख सकते हो थोड़ा जो भी पुदीना रहा था वो मेरे छलनी में आ गया, तो वो अभी मैं चटनी बनाने में मुझे काम आएगा। अभी ये पानी को मुझे ठंडा होने देने का है और इसमें जो भी खड़ी शक्कर थी वो अच्छे से मेल्ट हो गई है। इसके बेनिफिट बहुत है, आपकी बॉडी को कूलिंग इफेक्ट देगा। अभी गर्मी भी है एंड रोज़ा भी चालू है, तो इसके लिए आप शक्कर का यूज़ मत करो, खड़ी शक्कर का यूज़ करना। जैसे ये पानी ठंडा हो जाएगा तो इसमें हम दूसरे भी सब चीज़ डालते हैं, जैसे कि नींबू का रस, विटामिन सी से भरपूर है नींबू का रस। तो इसमें डेढ़ नींबू का मैंने रस निकाल के रखा था। एंड जब आप नींबू का रस डालोगे तो उसका जो शरबत का कलर है एकदम थोड़ा लाइट हो जाएगा। अभी मैंने भुना हुआ जीरा एक छोटी चम्मच एंड आधा चम्मच ब्लैक पेपर मीन्स का मरी का पाउडर है एंड संचर है मीन्स काला नमक है, वो सब डालिए। इसमें हमको सादा नमक यूज़ नहीं करना, ब्लैक सॉल्ट यूज़ करना, जिसको सेंधा नमक भी बोलते हैं। और ये थोड़े हैं सब्ज़ा, बॉडी को कूलिंग इफेक्ट के लिए ये सब चीज़ें आप डालना। और शरबत सच्ची बोलूँ इतना टेस्टी लगेगा, डेफिनेटली आपने कभी ट्राई भी किया नहीं होगा एंड बनाया भी नहीं हो किया होगा, बनाया भी नहीं होगा। रोज़े में मैं क्या क्या बोल देती हूँ।
एंड उसमें थोड़ा डालना बर्फ़। बर्फ़ डाल के थोड़ा पाँच मिनट रखती हूँ ताकि अच्छे से हमारा शरबत है वो ठंडा हो जाए। फिर मैं आपको ग्लास में सर्व करके बता देती हूँ। आप देख सकते हो बर्फ़ एकदम मेल्ट हो गया है और शरबत भी मेरा अच्छे से ठंडा हो गया है। तो बस ग्लास को मैंने कुछ नहीं किया, नींबू का रस लगाया है एंड थोड़ा भुना हुआ जीरा एंड काला नमक लगाया है और लेमन की स्लाइस रखी है एंड उसमें शरबत भर लेना। Very easy, very simple, plus body के लिए, हेल्थ के लिए, गर्मी के लिए चक्कर नहीं आएंगे, लॉट्स ऑफ बेनिफिट्स है, स्किन के लिए अच्छा है। ये शरबत आप जरूर ट्राई करना, ये ड्रिंक जरूर ट्राई करना। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना Aasefun Deda, subscribe to my channel, click the bell icon. And Sharbat पसंद आया, energy drink पसंद आई कि नहीं आई? लास्ट में मैंने पुदीने की पत्ती रखी है कि लुक अच्छा है। I hope so you like this my video. Okay bye, अल्लाह हाफिज़ and thank you so much.